हेलो गाइज वेलकम टू माइ न्यू वीडियो तो आज इस वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ एक केक तो मैं तीन हैपी हैपी बिस्कुट लिये एंड उसको मिक्सी में पीस लिया अब मैं इसको मिक्सी में कर्टोरी में निकाल दूंगी और ये केक बहुत अच्छा बना था अब हम इसमें मिल्क डाल देंगे अच्छे से मिक्स करेंगे जैसे चौकलेट का कलर विए तब तक आप इसमें इनू डालेंगे आप पूरा डाल सकते हैं मैंने थोड़ा से डाला है और एक भगूने में गरम पानी रख दीजिए और एक कटोरी रख दीजिए आप स्टेंट भी रख सकते हैं इसको डख दो अब एक कटोरी में बटर लगाओ थोड़ी सी मैटा डालो और मैदय को अच्छे से मिक्स कर लो पूरी कटोरी में अब इसके अंदर अच्छे से चॉकलेट डाउन तो जमने बनाई थे अब इसको रख के हम इसको डख देंगे आप वो आपको इसी भी चॉकलेट ले लो जो आपको अच्छी लगती है तो मैं तो यहां पर मेल्टो ली है जो टैन रूपीज में इतनी बड़ी आगी तो मैं मैंने पहले इसको निकाला अच्छे से और इसके पीस कर ले थोड़ी तूट गई थी जब मेरा भाई साइकल पर लेके आ रहते इसको तभी और जब मैंने इस चॉकलेट को खाया था था तब इसका टेस्ट बहुत अच्छा था अब यह बड़े बड़े पीशिस में हैं हमें इसको थोड़े छोटे-छोटे से पीसे में कर लेना है जो कि मैंने इतने छोटे पीशिस में कर लिया हैं बहुत छोटे है इतने छोटे-छोटे पीसे में अब हम इसको अच्छे से मेल्ट करेंगे अब जब हमने इसको मेल्ड को अलिए अबying मीसे भी थूड़ा सह मेल्क डालेंगे बहुत कम सा अब आ ऑब यह इतनी टेस्टी बनी थी जब मैने इसको थोड़ा से अब हमारा केक मैंने इसमें एक बार टेस्ट करके देखा था भी नहीं बना था और अब बनाए है अच्छे से मम्मी इसको चाकू से निकाल लही है और इसके उपर अच्छे से जो चोकलेट हमने बनाई थी वह डाल दी विल्कुर अच्छे है इसको हमने जारों तरफ के ला दिया एंड यहां पर चैंस लगाती है तो आपको मैंची वीडियो कैसी लगी ऐसी वीडियो देखने के लिए लाइक सब्सक्राइबंट से चलो कर लिएगा तब तक के लिए बाए बाए